सो हेलो दोस्तों, मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ बड़े ही अमेजिंग palak ki daal. तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। तो हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel Noori kitchen. तो चलिए बनाते हैं palak ki daal. तो मैंने यहाँ पे तुअर की दाल धुल के ऐड कर लिया है और फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी मसूर दाल, वो भी मैंने धुल के ऐड कर लिया है। और फिर इसके अंदर ऐड करूँगी पालक, इसे भी हमने अच्छे तरीके से धो लिया है। और फिर इसके अंदर ऐड करूँगी मैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर और फिर ऐड करूँगी नमक। नमक कम ही ऐड करेंगे क्योंकि पालक में भी नमक होता है। और फिर इसे अच्छे तरीके से चला लेंगे। इसे अच्छी तरीके से चलाने के बाद हम इसके अंदर ऐड कर देंगे पानी। पानी आपका उतना होना चाहिए जितना आपका दाल और पालक अच्छी तरीके से भीग जाए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। बिल्कुल इस तरीके का होना चाहिए कि आपकी दाल भी ऊपर अच्छी तरीके से दिखे, पालक भी। और फिर इसके अंदर ऐड कर देंगे तेल और इसे लगने देंगे तीन सीटी। और पहले कुकर बंद करेंगे, फिर फिर उसके ऊपर लगाएंगे सीटी। मैं अक्सर कहती हूँ इससे आपका कुकर कभी नहीं फटेगा। तो तीन सीटी लग चुकी है और हमारी दाल रेडी हो चुकी है। अब आते हैं इसे थोड़ा सा तड़का देने के लिए। जी हाँ, जब तक तड़का नहीं लगेगा दाल में तो तब तक मज़ा कैसे आएगा। और हमारी दाल देखो अच्छी तरीके से गल चुकी है पूरी तरीके से। और फिर इसके अंदर ऐड कर देंगे हम तेल फ्राई पैन में। और हमें ये सब बहुत ही जल्दी जल्दी करना है, तड़के में ज़रा भी वेट नहीं करना है। तो इधर मैं ऐड कर दूंगी लहसुन, इसके अच्छी तरीके से हमें लाल होना देना है ताकि इसका फ्लेवर अच्छी तरीके से दाल में आ जाए। और फिर इसके अंदर ऐड कर दूंगी जीरा, राई, इसे अच्छी तरीके से फूटने देना है। फिर चला लेंगे और फिर ऐड कर देंगे कड़ी पत्ता। और फिर इसे चलाने के बाद हम ऐड करेंगे प्याज। प्याज को हल्का सा ब्राउन होने देंगे, ज़्यादा भी नहीं, हल्का सा। और फिर इसके अंदर ऐड कर देंगे हरी मिर्ची और फिर इसे चलाते रहेंगे। फिर ऐड कर देंगे टमाटर। जैसे कि मैंने कहा कि ये प्रोसीजर हमें जल्दी जल्दी करना है। अब इसके अंदर मैं थोड़ा सा ऐड कर दूंगी हींग। जी हाँ, हींग ऐड कर देंगे और फिर इसे अच्छे तरीके से चला लेंगे। तो जैसे हमारे तड़का रेडी हो गया, अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे दाल और फिर इसे थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे तरीके से चला लेंगे, बिल्कुल इस तरीके का। और देखिए हमारी palak ki daal ready हो चुकी है। और इसके अंदर मैं ऐड कर दूंगी थोड़ा सा धनिया और फिर इसे अच्छे तरीके से चला लूँगी। तो लीजिए आपकी तड़कती भड़कती palak ki daal ready हो गई, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी, मेरी तो फेवरेट है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन ज़रूर दबाओ और कमेंट करना तो बिल्कुल ना भूलिए। इतनी अच्छी अच्छी रेसिपी शेयर करती हूँ तो सब्सक्राइब करना तो बनता ही है यार। तो ज़रूर ट्राई करना इस रेसिपी को। बाय, अल्लाह हाफिज़।